हेलो प्यारे बच्चों, इस कक्षा में आपका स्वागत है। कक्षा तीसरी, विषय parisar adhyan पाठ दो। अरे भाई, कितने प्रकार के ये प्राणी? भाग तीन। बच्चों, इसका पहला भाग और दूसरा भाग आपने देखा ना? उसमें हमने क्या पढ़ा था? हमने परिसर में कितने अलग अलग प्रकार के प्राणी होते हैं, पाए जाते हैं, उन सब का अध्ययन किया। और भाग दो में हमने ये पढ़ा कि वैज्ञानिकों ने प्राणियों का उनकी विशेषताओं के आधार पर समूह बनाया है। तो जिसमें हमने पढ़ा था, हमारे बच्चे दूध पीते हैं, हम उड़ते हैं, हम पानी में रहते हैं। ठीक है ना बच्चों? तो वो सब पढ़ा था। इस कक्षा में हम आगे का पढ़ने जा रहे हैं। तो हम इसमें पढ़ेंगे, हम रेंगते हैं। हम रेंगते हैं। रेंगते शब्द से आपको कुछ ख्याल आया होगा ना बच्चों? हाँ, रेंगने वाला प्राणी। जैसे सबसे पहला हमारे दिमाग में सांप का आता है। सांप कैसे समझ में आता है ना आपको कि सांप रेंगता है? देखिए, रेंगने वाले प्राणियों में हमारे पास कई प्राणियों के नाम दिए गए हैं और कई प्राणी होते हैं। गिरगिट, छिपकली। छिपकली तो आप अच्छी तरह से जानते हैं, आपके घर में है ना? देखिए, दिख रही होगी कहीं ना कहीं तो, है ना, दीवार पर। हाँ, हर घर में पाई जाने वाले ये रेंगने वाले प्राणी हैं छिपकली। ठीक है ना? रेंगने वाले प्राणियों के शरीर के ऊपर चोई या सल्क होती है। ठीक है, ध्यान से देखिएगा, इनके शरीर पर बाल नहीं होते। ठीक है ना बच्चों? अब आप है ना छिपकली को अपने दिमाग में रखिए। ठीक, उसके पास चार पैर होते हैं। गिनिए, गिनिए, आपको दिख रही है? गिनिए, चार पैर है ना उसे? हाँ, गिरगिट भी उसी समूह का प्राणी है, उसके पास भी चार पैर होते हैं, बहुत छोटे होते हैं। और अब तीसरा प्राणी जो हमारी किताब में दिया गया है, सांप। प्यारे बच्चों, आप ध्यान से देखो, सांप के पास पैर होता है नहीं ना? यहाँ मैं वीडियो दिखा रही हूँ, देखो सांप कैसे रेंग रहा है, रेंग रहा है ना, कैसे फुर्तीली से रेंगते हुए आया। आगे का समूह देखिए बच्चों, आगे का समूह है, हमें कीटक कहते हैं। छोटे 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 कीटक होते हैं। सबसे पहले आप ध्यान में रखिए मच्छर, जो आपको कहीं भी काट लेता है, आपके घर में, स्कूल में भी कहीं कहीं मिल जाता है, है ना? जहाँ भी देखेंगे आप मच्छर ज़रूर आपको मिलेगा। दूसरी है, आप यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं बहुत सारी तितलियाँ हैं, मक्खी है, है ना बच्चों? ये सभी कीटक है। ठीक है, तितली आकार में पक्षियों से छोटी होती है, पर वो उड़ती है। बच्चों को तितली बहुत अच्छी लगती है क्योंकि वो बहुत रंग बिरंगी होती है है ना बच्चों? उसके पंख बहुत सुंदर लगते हैं और जब वो फूल पर बैठती है तब तो बच्चों को और अच्छी लगती है है ना प्यारे बच्चों? आप लोग ज़रा ध्यान दीजिए, उसके पैर दिखाई दे रहे हैं क्या कीटक के? हाँ, मक्खी के पैर बराबर दिखाई दे रहे हैं। देखिए गिनिए कितने हैं। हाँ, गिनते रहिए, गिन के बताइए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः है ना? हाँ, देखिए तितली के भी छः पैर हैं, मच्छर के भी छः पैर हैं। इससे ये पता चलता है कि कीटकों के छः पैर होते हैं, ठीक है ना? और सबसे और एक कीटक जो है वो तिलचट्टा, जो हर घर में पाया जाता है, इसे भी कीटक कहते हैं। देखिए बच्चों, मैंने आपको तितली के बारे में बताया था ना। देखिए तितली उड़ रही है, कितनी सुंदर है ना। फूलों पे बैठती है अक्सर और फूलों का रस लेती है। प्यारे बच्चों, क्या आप जानते हो? आगे हम देखेंगे, क्योंकि हमने इसके पहले पक्षियों के बारे में पढ़ा, कीटकों के बारे में पढ़ा, रेंगने वाले प्राणियों के बारे में पढ़ा, पर हमारे परिसर में कुछ ऐसे प्राणी भी हैं, कुछ ऐसे पक्षी, कुछ ऐसे पशु भी हैं कि जिनकी जो विशेषताएं हैं ना, न मतलब वो रहते पक्षी जैसे दिखेंगे आपको, लेकिन उनकी विशेषताएं कुछ अलग होती है। तो उसी में से एक है चमगादड़। ये रात को उड़ता है, रात को निकलता है। इसे रात्रिचर भी कहते हैं क्योंकि वो रात में निकलता है, इसीलिए उसे रात्रिचर प्राणी कहते हैं। ठीक से आप देखिए, आपको चमगादड़ दिख रहा है ना? चमगादड़ के पंख तो होते हैं, वो उड़ता भी पक्षियों की तरह होता है, पर उसके जो शरीर पर है ना, पर नहीं होते। पर शब्द आपको समझ में आ रहा है क्या? पंख, जैसे कि आप तोता, कौवा, चिड़िया, इनके पंख को देखिए, उनके पंख गिरते हैं नीचे, है ना, गिरते हैं ना, एक एक पंख कैसे एकदम अच्छे से रहते हैं बने हुए और फिर वो गिर जाते हैं। लेकिन इनका जो है चमगादड़ का आप देखेंगे ना, तो ये चमड़े का है एक, और इसमें पर नहीं होता, ध्यान से देखिए, लेकिन ये उड़ता है, है ना, ठीक है। अब इसकी विशेषताओं पर ध्यान दीजिए। तो पक्षियों की तरह उड़ता है, ठीक है ना। और दूसरी विशेषता इसकी है कि रात्रिचर प्राणी है, रात को ही बाहर निकलता है। तीसरी बात यह है कि ये हमेशा खंडहर वगैरह में रहता है, आम जगहों पे नहीं, जैसे और पक्षी लोग कैसे पेड़ पर रहते हैं, तो ये ऐसा पेड़ पर आपको नहीं दिखाई देगा। ये खंडहर में रहेगा, पुरानी हवेली रहे, पुरानी बस्ती रहे, मतलब पुराना जगह जहाँ जर्जर, जहाँ कोई इंसान नहीं रहता हो, वैसी जगह पे आपको दिखाई देगा, है ना। हाँ, आप लोग को ध्यान में आ रहा है? आप टीवी वगैरह में देखिए, जहाँ आपको भूत वाले प्रोग्राम दिखाई दिया, पिक्चर दिखाई दे, तो उसमें ऐसे बहुत सारे चमगादड़ उड़ते हुए आते हैं, है ना बच्चों।
ठीक है, अब उसकी और एक विशेषता पर ध्यान दीजिए आप लोग। इनके जो बच्चे हैं वो माँ का दूध पीकर बड़े होते हैं, यानी ये गुण उनके अंदर पशुओं जैसा है। जैसे गाय गाय अपने बच्चों को दूध पिलाती है ना, भैंस भैंस अपने बच्चों को दूध पिलाती है कि नहीं बच्चों? बकरी देखिए, बकरी अपने बच्चों को दूध पिलाती है, बिल्ली अपने बच्चे को दूध पिलाती है। ये गुण किसका है? प्राणियों में है, पशुओं में है, लेकिन वो गुण जो है वो चमगादड़ में पाया जाता है। अब आप सोचेंगे कि ये तो पक्षी की तरह उड़ता है और ये गुण जो उसके अंदर मिल रहा है दूध पिलाने वाला वो पशुओं के समान है, तो वैज्ञानिकों ने इसे कौन से समूह में रखा होगा, है ना? ठीक है, आगे हम देखते हैं। चमगादड़, कौवा, गौरैया, तोता इनके जैसा उड़ता है पर पक्षी नहीं है, है ना बच्चों? इस और ये इनके बच्चों, अपने बच्चों को ये दूध पिलाता है, इसलिए वैज्ञानिकों ने इसके इस गुण को ध्यान में रखते हुए इसका जो समावेश है चमगादड़ का, गाय, बाघ, हिरन, चूहे, इनके समूह में किया है। ठीक है ना बच्चों, समझ में आया आपको? आगे मैं आपको चमगादड़ को अच्छी तरह से दिखाती हूँ कि वो अपने जो उड़ता कैसे है। आप देखिए कैसे उड़ रहा है ना, इसके पास पर नहीं है बच्चों, लेकिन वो चमड़े से पूरा बना हुआ है, पंख जैसा ही बना हुआ है। देखिए उड़ रहा है, है ना, एकदम अच्छी तरह से उड़ रहा है, जैसे पक्षी कैसे उड़ते हैं वैसे ही उड़ रहा है ना, है ना बच्चों? लेकिन देखिए उसके वो नहीं, पर नहीं है, लेकिन पंख की तरह ही है। और उसका देखिए आपको अच्छी तरह से दिख रहा है ना उसका मुंह और वो उसके उड़ने की जो क्रिया है ना बच्चों। ठीक है बच्चों, समझ में आया ना चमगादड़ के बारे में? तो ये हमने इस पाठ में ऐसे कई प्राणियों के बारे में जानकारी प्राप्त की, जिसमें हम पहले से परिचित हैं, कुछ के बारे में तो आप जानते हो, बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, परंतु हमारे संसार में और भी बहुत सारे प्राणी हैं, कई प्रकार के प्राणी हैं जिन्हें हमने देखा नहीं है। जैसे हमारे देश में कुछ प्राणी पाए जाते हैं, तो अगर हम दूसरे देश की बात करें जैसे अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, तो वो वहाँ के प्राणी और हमारे प्राणी में कुछ अंतर होता है। जैसे आपने ये देखा है तोता, हमारा तोता कैसे होता है? हरा कलर का ना, उसकी चोंच लाल कलर की होती है। और अफ्रीकन तोता जो होता है वो कैसा होता है? रंग बिरंगा होता है, है ना बच्चों? एकदम सुंदर सुंदर रंग के होते हैं, रंग बिरंगा तोता होता है। तो इस तरह से जो है हमारे पूरे संसार में, इस पूरे भूमंडल पे, इस पूरे पृथ्वी पर भगवान ने कितने अलग अलग प्रकार के प्राणी बनाए हैं, जिसे हम देख भी सक, देखते हैं और कुछ को हम नहीं देख पाते, क्योंकि वो हर देश देश काल के अनुरूप होता है ना बच्चों। हमारे देश में अलग तरह का है तो हमारे देश की जलवायु जैसे ठंडा गर्म जैसी हमारे देश की जलवायु होगी उस तरह के प्राणी हमारे देश में पाए जाते हैं। कुछ देखिए बर्फीले प्रदेश प्रदेश होते हैं तो वहाँ के भालू वाइट होते हैं, सफ़ेद होते हैं। अपने यहाँ का भालू कैसा होता है, एकदम काला काला होता है, है ना, और बड़े बड़े बाल होते हैं। तो इस तरह से बेटा बच्चे लोग, बेटो क्या होता है ना, हर प्राणियों में विविधता पाई जाती है देश के अनुसार, जलवायु के अनुसार, है ना। तो आगे हम और देखेंगे, प्राणियों के रंग में अलग होता है, उसका रूप अलग होता है, उसका आकार, ये सारी चीज़ें जो है ना बहुत अलग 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 होती है। और वो उनके चलना फिरना और रहने का जो उनका स्थान होता है सब अलग अलग होता है, है ना। अब जिस तरह से वो प्राणी, जैसे आपने देखा हाथी है तो वो कैसे चलेगा, उसकी चाल धीमी है। हिरन दौड़ता है, तेज़ी से दौड़ता है, तो उन दोनों के चाल में परिवर्तन हुआ ना, फ़र्क हुआ कि नहीं हुआ? हुआ ना। मगर है देखिए थोड़ा सा तेज़ चलता है, वहीं कछुआ लोगे तो बहुत धीरे धीरे चलेगा। तो इस तरह से उनके चलने फिरने में और उनके रहने में भी अलगाव है, विभिन्नता है, ठीक है ना। प्राणियों में पाई जाने वाली इस विभिन्नता को प्राणियों की विविधता कहते हैं और यही उनकी विशेषता भी बन जाती है, ठीक है ना। सागर में रहने वाले प्राणियों की संख्या बहुत ज़्यादा है, बहुत ही अधिक है। वहाँ पे देखो मछली हैं, छोटी छोटी मछलियों से लेकर बड़ी बड़ी शार्क, बड़ी बड़ी मछली जैसी मछली हैं, छोटे छोटे जीव हैं, बड़े बड़े जीव हैं, कई प्रकार के जीव हैं और इन सबसे हमारा समुद्र भरा पड़ा है। उनमें सब विविधता पाई जाती है और हर एक जीव की, हर एक प्राणी की अपनी एक विशेषता होती है, खासियत होती है। ऐसे समस्त प्राणियों की जानकारी अच्छी लगती है ना बच्चों, मनोरंजक है कि नहीं, है ना, ठीक है ना। आप थोड़े और बड़े हो जाएंगे, आपकी कक्षा जैसे जैसे बढ़ती जाएगी, आप इन प्राणियों के बारे में और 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 अधिक जानकारी प्राप्त करते जाएंगे। आपकी आयु भी बढ़ेगी, आपकी कक्षा भी बढ़ेगी, उसके अनुसार आपको अधिक भी अधिक पढ़ाया जाएगा, अधिक जानकारी दी जाएगी, है ना बच्चों। फ़िलहाल इस कक्षा के लिए आपके लिए इतना ही पर्याप्त है। तो बच्चों हमने क्या सीखा, हमने क्या सीखा इसके पहले मैं आपको इस पूरे पाठ का थोड़ा सा छोटे में सब समझाती हूँ समझाती हूँ, ठीक है। हमने हमारे परिसर में क्या क्या पढ़ा इस पाठ में? हमने ये पढ़ा कि आकाश में उड़ने वाले प्राणी जैसे तोता, चील, इन सब के बारे में पढ़ा। फिर पानी में रहने वाले प्राणी जैसे मछली है, और कई प्रकार की अलग मछलियाँ, स्टार मछली, शार्क इत्यादि के बारे में। फिर हमने ये पढ़ा कि बहुत बड़े प्राणी जैसे हाथी के बारे में। फिर हमने बहुत छोटे प्राणी के बारे में पढ़ा आकार के अनुसार, जैसे खटमल है, चींटी है, मच्छर है इत्यादि। फिर आगे और आगे हमने देखा जो बहुत तेज़ी से दौड़ने वाला प्राणी जैसे हिरन है, चीता है, घोड़ा है इत्यादि। फिर आगे हमने और आगे देखा खूब मंद गति से चलने वाला प्राणी जो एकदम धीरे धीरे चलता है, जैसे कछुआ है, घोंघा है, इस तरह के प्राणियों के बारे में हमने अध्ययन किया। इस पूरे पाठ में हमने क्या अध्ययन किया हम थोड़े में समझ रहे हैं ना बच्चों। फिर हमने ये पढ़ा कि हमें, हम गाय है क्यों पालते हैं और ये पालतू प्राणी को हम क्यों पालते हैं। जैसे हम गाय को पालते हैं दूध के लिए, है ना, कुत्ता पालते हैं अपने घर की रखवाली के लिए, फिर बोझा ढोने वाले प्राणी जैसे गधा हुआ, ऊँट हुआ इत्यादि पालते हैं हमारे बोझा ढोने के काम आने के लिए। तो इस तरह से भेड़ है उसे हम पालते हैं ताकि हमें ऊन प्राप्त हो। तो ये सारे पालतू प्राणियों को हम पालते हैं ताकि हमें उनसे फ़ायदा मिले, हम उनसे लाभ लेते हैं। उसके आगे फिर हमने ये पढ़ा कि वैज्ञानिकों ने प्राणियों की विशेषताओं के अनुसार इनका समूह बनाया और वो समूहों को हमने इस कक्षा में, मतलब इस पूरे पाठ में हमने पढ़ा। तो पहला समूह हमने देखा था कि हमारे बच्चे दूध पिलाते हैं, उसमें हमने पढ़ा था गाय, कुत्ता, बकरी इत्यादि इत्यादि के बारे में। दूसरा समूह जो बना था वो हम उड़ते हैं, जैसे तोता है, कबूतर है, है ना, इस सब के बारे में। मुर्गा के बारे में भी हमने पढ़ा था जो ज़्यादा नहीं उड़ सकता, बहुत थोड़ा सा उड़ता है, वो थोड़ी ऊंचाई तक उड़ता है, इनके बारे में पढ़ा था। तीसरा हमने पढ़ा था हम पानी में रहते हैं, तो जिसमें हमने मछली के बारे में पढ़ा था। मछली मछली का मैंने आपको वो छोटा सा चित्र जैसा भी दिखाया था ना, तो वो पढ़ा था हमने। फिर ये वाले जो क्लास अभी हम पढ़ रहे हैं इसमें हम, मैंने पढ़ाया अभी आपको हम रेंगते हैं, जिसमें हमने सांप के बारे में पढ़ा, छिपकली, गिरगिट इत्यादि के बारे में। फिर पांचवा हमने पढ़ा हम कीटक हैं, जिसमें हमने तितली, मच्छर, मक्खी इत्यादि के बारे में पढ़ा और कुछ जानकारी ली, है ना बच्चों। तो इस तरह से हमारा पाठ जो है वो पूरा हो गया। अब हम इस पाठ से हमें कुछ सीख मिलती है, तो हमने क्या सीखा उसके बारे में देखेंगे, ठीक है। ये पांच पॉइंट हमारे पास हैं, पांच मुद्दे हैं, उनको देखिए आप। देखिए जैसे पहले आकाश, ज़मीन तथा पानी जैसे स्थानों पर अलग-अलग प्राणियों का संचरण होता है। संचरण अर्थात चलना फिरना अलग-अलग तरह से होता है। दूसरा देखिए रंग, आकार और संचरण करने की विधि जैसी बातों को लेकर प्राणियों में विविधता पाई जाती है, है ना। हमारे लिए कुछ प्राणियों का उपयोग होता है, ऐसे प्राणियों को हम पाल लेते हैं तो उन्हें पालतू प्राणी कहते हैं। कुछ प्राणी हमारे लिए कष्टकारक होते हैं, जैसे खटमल हुआ, मच्छर हुआ, हमें काटते हैं, बीमारी भी फैल जाती है उनके कारण। तो कुछ ऐसे प्राणी हैं जिनका अध्ययन हमने इस पाठ में किया। प्राणियों की महत्वपूर्ण विशेषताएं देखकर वैज्ञानिकों ने उनका समूह बनाया है और ये पांच समूह हमने अभी थोड़ा देर पहले आपके सामने विस्तार से अध्ययन किया। तो ठीक है ना बच्चों, ये पाठ आपको समझ में आया।
अच्छी तरह से समझ में आया ये पाठ आपको, है ना बच्चों? हाँ, ठीक है। तो अब हम अगली कक्षा में मिलेंगे बच्चों, तब मैं इस पाठ का पूरा आपको स्वाध्याय कराऊंगी, है ना बच्चों? और स्वाद आप पूरा वीडियो देखिएगा बच्चे, तभी आपको समझ में आएगा पाठ अच्छी तरह से। एक बार ना समझ में आए तो फिर से वीडियो आप देख लीजिए। और आपको ये कैसा लगा आप कमेंट्स में डालिए। आपको अगला पार्ट कौन सा पहले चाहिए वो भी आप डालिए। आपको पार्ट तीसरा पढ़ाऊँ या चौथा, जो भी आपको चाहिए आप कमेंट्स में डालना, मैं आपका देखूँगी। और इसके बाद का जो है कक्ष, इसके बाद की कक्षा में हम इस पाठ के स्वाध्याय को लेंगे, ठीक है ना? पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, खुश रहिए। Thank you.